Hello everyone, welcome back my channel. तो आज हम स्टार्ट करेंगे सिलाई। उसके लिए चाहिए पेपर, कैंची, एक पेन, sui dhaaga और इंची टेप। इसको अब हम रख लेंगे साइड में। अब देखिए ये सिर्फ हमारा एक पेज है, बीच से कट है। इसे हमने डबल फोल्ड किया, फिर इसके बाद एक बारी और फोल्ड करेंगे तो ये चार बारी फोल्ड हो जाएगा। तो अब देखिए इसमें अगर हमें लंबाई अगर आपके बच्चे की अगर नौ इंच है तो आप दस इंच रखें, ठीक है। अगर आपका साढ़े नौ इंच है तो साढ़े दस इंच आप रख सकते हो। एक इंच आप बढ़ा करके ही कपड़ा आपको कटिंग करना है। अगर सीने की चौड़ाई छः है तो आप सात से साढ़े सात की कटिंग करें। अगर पाँच है तो आप छः से साढ़े छः इंच की कटिंग करें, क्योंकि सीने की लंबाई हमें, चौड़ाई हमें डेढ़ इंच तक बढ़ानी ही होती है। तो अब हम आते हैं कंधे की तरफ। ये देखिए यहाँ से लेंगे हम पाँच इंच, क्योंकि बच्चे का है ना तो थोड़ा सा ही हमें उसके लिए कंधा चाहिए होता है आर्म होल के लिए। अब यहाँ से हम रखेंगे तीन इंच गला। बच्चे का गला छोटा होता है और पहनाने में दिक्कत ना हो इसलिए थोड़ा सा हम गला छः इंच बनने पे तैयार हो जाएगा। और बाजू को अगर आपको थोड़ा सा चौड़ा करना है तो आप इस तरीके से हाफ इंच चौड़ा कर सकते हो। उसके बाद आप गहराई लगाएंगे दोनों साइड का। गहराई लगाने के बाद आपको करनी है कटिंग। ये हो गई कटिंग। अगर हमें कंधा नहीं कटिंग करना है, देखिए ये कंधे को कटिंग नहीं करेंगे तो ये आसान रहेगा और हमें सिलना भी नहीं पड़ेगा। तो अब ये देखिए ये फुल पेज है पूरा। अब इसका भी हम हाफ करेंगे इस तरीके से। हाफ करने के बाद ये दो हो गया, तो एक आगे की साइड के लिए, एक पीछे की साइड के लिए हम यूज करेंगे। अब यहाँ से दो दो इंच पे हम लगाएंगे निशान। अब यहाँ से सीधा हम इस तरीके का निशान बनाएंगे। निशान बनाने के बाद अब आपको क्रॉस करके ऐसे करके बनाना है। देखिए इसे हम क्रॉस क्रॉस करके बनाते जाएंगे। अब हम इस पर बनाएंगे सिलाई। सिलाई आपको कैसे करना है, जैसे आपने पेन से बनाया हुआ है वैसे ही आपको सिलाई भी करना है।
इस तरीके से सारी सिलाई आपको ऐसे ही बना लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हो और आप पहले दिन का सिलाई देखना चाहते हो तो सर्च करें सिलाई सीखने का आसान तरीका पहला दिन, वहाँ से आप मेरी सारी वीडियो देख सकते हो। और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को हिट करें नोटिफिकेशन बेल के लिए, ताकि आप मेरी वीडियो जल्दी से जल्दी देख पाएँ। और इस तरीके से क्रॉस करके सिलने के बाद अगर आप इसे खींचते हो, देखिए इस तरीके से आप खींचते हो तो ये गोल सा उभर करके आएगा। ये देखिए, ये हो गया ना, ये हो गया, गोल सा उभर करके आएगा। तो ऐसे ही आपको सबको सिलना है और ऐसे ही खींचना है। इसमें चुन्नट नहीं बनाना पड़ता है, आप ऐसे ही खींचोगे जब तो इसमें ऑलरेडी चुन्नट पड़ जाएगा, चुन्नट के हिसाब से। देखिए फिर अब हम इसको ओपन करेंगे जो हमने ऊपर का कटिंग करके रखा हुआ है। देखिए दोनों साइड से अगर हमारा हाफ इंच या एक इंच छोटा पड़ रहा है तो कोई नहीं, क्योंकि सीने से कमर हमारा पतला ही होता है, खास करके बेबी लोग का। तो ऐसे करके हम सीधा सिलेंगे बिल्कुल। आपका जो फूल बना हुआ है खींचने के बाद गोल गोल सा, उसके ऊपर आपको नहीं सिलना है। जहां आपका धागे का सिलाई गया है खींचने वाला, वहीं पे आपको सिलना है। इसी तरीके से पूरा आप सिल लें। पेपर से हम बहुत सारी चीज़ें सिखा रहे हैं, जैसे कि salwar suit, baby frock, skirt और छोटे बच्चों की चड्डी, बड़े बच-, बड़े लोगों का कच्छा, ये सारी चीज़ें हमने पेपर से सिखाई हुई है। अगर आपको सीखना है तो नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिएगा। ये देखिए, ये हमारे एक साइड का कंप्लीट हुआ, बिल्कुल सेम हम दूसरे साइड का भी बना लेंगे ऐसे करके। इस साइड भी हम लगा लेंगे। दोनों तरफ लगाने के बाद अब हमें बनाना है गला, गला और बाजू। तो कैसे बनाएंगे, देखिए ये है हमारा अलग पेपर है, ये एक ही है सिंगल पीस। अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे कट करके निकाल लेंगे। इसे हम तिरछी पट्टी भी कहते हैं और औरे पट्टी भी कहते हैं। तो निशान लगा करके हम समझाते हैं। इसे हम डेढ़ डेढ़ इंच की ही पट्टी कटिंग करते हैं, ब्लाउज में, सूट में या फिर किसी भी चीज़ में। अगर आपको पाइपिंग लगाना है तो आप डेढ़ इंच की पट्टी यूज कर सकते हो। फिर आपको इस तरीके से लगाने के बाद आपको कटिंग कर लेनी है।
कटिंग कंप्लीट होने के बाद आपको जोड़ना कैसे है ये भी हम बता देते हैं। जोड़ना आपको इस एंगल से है ताकि देखिए ए बना जाए और यहाँ पे अगर आप सिलते हो तो आपका पट्टी सीधा हो जाएगा, मुड़ेगा नहीं। ये हो गया। अब यहाँ से देखिए हम ऊपर से लगाते हैं, अगर ब्लाउज में हम ऊपर से लगाते हैं, ब्लाउज में हम हमेशा ऊपर से लगाते हैं, लेकिन फ्रॉक में हम लगाएंगे नीचे से। फ्रॉक में नीचे से इसलिए लगाया जाता है, अगर आप रेडी कप रेडीमेड कपड़े भी देखते हो तो आपको ऊपर से ही पाइपिंग दिखाई देगा, क्योंकि सिलाई थोड़ी सी हम चौड़ी बनाते हैं आम तौर पे जितना कि ब्लाउज में बनता है। तो चौड़े बनाने के लिए हम नीचे से लगाएंगे पट्टी को और ऊपर की साइड करेंगे फोल्ड। देखिए पूरा ऐसे ही सिलेंगे। इसके बाद कंप्लीट करेंगे इसको। इस देखिए सिलाई कंप्लीट होने के बाद देखिए ये उल्टे की साइड है, तो जितना पेपर हमारा बचा हुआ उसे निकालेंगे और एक बारी हल्का सा फिर फोल्ड करके और उसी पे फोल्ड करेंगे ताकि हमारा नीचे का धागा दिखना न है, दिखे ना, सॉरी। और देखिए यहाँ से बिल्कुल नीचे का धागा ना दिखे, ऐसे ही सिलें आप। ये होता है कंप्लीट। ये प्रॉपर आपको बनाते जाना है ऐसे करके। जैसे इस साइड का हम बनाएंगे वैसे ही हम दूसरी साइड का भी बना लेंगे, रेडी कर लेंगे। सेम प्रोसेस ऐसे ही ऐसे बनाएंगे और इसमें भी हम नीचे के साइड से ही लगाएंगे पट्टी को। देखिए दोनों साइड पट्टी लगाने के बाद अब इसको भी हम नीचे से सिल लेते हैं। यहाँ बिल्कुल जैसे पेपर से सिखाया जा रहा है वैसे ही आपको कपड़े पे भी सिलना है। बस आप अपने बच्चों का सीना नाप लें और लंबाई घुटने के ऊपर ही रखें, क्योंकि छोटे बच्चों के लिए घुटने के नीचे कपड़े अच्छे नहीं लगते हैं। छोटे छोटे कपड़े प्यारे प्यारे अच्छे लगते हैं। तो कोशिश करिए आप कि घुटने के ऊपर के ही मेजरमेंट लें।
और सीने की लंबाई ले लें और यहाँ घुटने तक लंबाई ले लें, उसके बाद आप बना सकते हो। और यहाँ से हम इसे भी हम ऊपर की साइड फोल्ड करेंगे, डबल फोल्ड, और इस पर सिलाई बनाएंगे। अगर आप सिलाई सीखना चाहते हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इसमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को आपको मिल जाएगी इस फर्स्ट दिन से। अगर आप कोई भी चीज़ वन से स्टार्ट करते हो तो आपको सीखने में आसानी होती है और आप बढ़िया से कर भी सकते हो। अगर इसमें कुछ बिगड़ भी जाता है तो आपको जज करने के लिए कोई भी नहीं है, सिर्फ आप हो, आप अपने आप को जज कर सकते हो। अदरवाइज़ इसमें मोबाइल में ही देखना है आपको, अपने घर की सारी पेपर तो घर पे रहता ही है, न्यूज़पेपर है, फिर sui dhaaga तो घर पे रहते हैं बटन वटन लगाने के लिए। तो इससे ट्राई करना स्टार्ट करें। अगर कोई problem होती है तो आप मुझे comment कर सकते हो, मैं आप लोगों को कभी भी बुरा फील नहीं कराऊंगी comment में। अगर कुछ भी मुझसे गलती हो जाती है अनजाने में तो उसके लिए सो सॉरी, लेकिन अगर आप स्टार्ट करते हो तो मैं पूरी तरीके से आपके साथ हूँ। अगर आप comment करते हो तो मैं welcome करूँगी आपका अपने चैनल पे और मैं पूरा सपोर्ट करूँगी कि आप सीख पाएँ। तो इस तरीके से सारी दोनों साइड की सिलाई हम चला लेंगे। दोनों साइड का सिलाई चलाने के बाद हम फोल्ड करेंगे। फोल्डिंग क्यों? क्योंकि पेपर फट जाएगा। पेपर को फोल्डिंग करके ही सीधा करें। देखिए इस तरीके से पेपर को सीधा कर लेंगे। अब ये हो गया हमारा कंप्लीट सिलाई। अब ये देखिए पेपर थोड़ा सा लिखावट है ना इसमें, तो गजबज करके है, तो इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा अच्छे से। सो ये हमारा गोल गोल सा जो बना हुआ है बहुत ही प्यारा सा लगता है। कपड़े में ट्राई करेंगे तो और भी प्यारा लगेगा। video कैसा लगा please comment करके बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Please like share and subscribe and bye bye friends.